देख भैया gadhadiya गाड़ी हमारी आराम से लेके जाना, कहीं पे ठोक ठाक न देना। अबे कबूतरा तू फिर से उल्टी सीधी बातें कर रहा है, मैं आराम से ही लेके जाऊंगा। हाँ? और भाई gadhadiya पेट्रोल बहुत ध्यान से भरवा लियो, ऐसा नहीं कि हम तुमको गाड़ी दे दिए लेके जाके चला के लेके आए, वैसे ही लाके खड़ी कर दिए। gadhadiya यार अगर आलू इस बार महंगो बिक गया तब तो मजा ही आ जाएगा यार। अरे यार कबूतरा तू टेंशन काहे को ले रहा है, इस बार आलू महंगो ही बिकेंगे। इस बार तू देख लेना आलू हजार रुपए कट्टी से कम थोड़ी ना बिकेगा। अगर भाई gadhadiya हजार रुपए कट्टी बिक गया तो मैं भी तेरी तरह ट्रैक्टर निकाल लूंगा। वैसे आज भाभी को क्या हो गया, काहे को मुंह लटका के बैठी हैं? का हुआ ललका, गांव में तुझको कोई कुछ कह दिया का? हाँ? ना कुछ भी ना हुआ है मुझे। तो काहे को फिर यहाँ पे मुंह लटकाए बैठी है? जा घर में से जा रोटी लेकर आ, मैं खेत में से आया हूँ, बहुत जोर से भूख लगी है। हाँ? मैं नहीं जा रही हूँ, तुम जाके लेके खा लो, मैं नौकर थोड़ी ना लग रही हूँ तुम्हारी। हाँ? अरे क्या हो गया महारानी तुमको आज जो पागलों की तरह उल्टी सीधी बातें बतिया रही है, कुछ तो बात है बता। मैं तुमसे कह रही हूँ ना कि मुझको कुछ ना हुआ, अपना तुम काम करो, काहे को हमारा मूड खराब कर रहे हो? हाँ? अरे काहे को सुबह सुबह तू हमारा दिमाग खराब कर रही है, इधर आलू गड़वाने के लिए मशीन नहीं मिल रहा है, इधर तू हमारा दिमाग चाटे जा रही है। बिना बात के ये जो तेरा चेहरा लटका है ना उतार देंगे हम, बता दे रहे हैं। अगर तुम अपने असली बाप को हो तो हाथ लगा के दिखा दो मुझको। अरे मेरे सास की तू बाप के ऊपर चढ़ रही है, रुक जा मैं तेरी गर्मी अभी उतार देता हूँ। हाँ? अरे छोड़ दे कबूतरा मुझको, जो इसकी गर्मी सर पे चढ़ी है ना उसको उतारने दे। अरे मेरे सास की gadhadiya तू पागल हो गए हो, क्या बात है? और भाभी तुम हो पागल हो गई हो, क्या बात है? अब तुम ही बताओ, सब दुनिया जा रही अपने भैया की दूज करवावे, ये करके हमें कहीं नहीं लेके जा रहे हैं। अरे मेरे सास की मैं इतना खाली थोड़ी ना हो जो तुम्हें ले जाऊं, हमें आलू बोना है, ट्रैक्टर खुद ही नहीं मिल रहा है। हाँ? अरे यार कबूतरा यार, जब भाभी का मन है तो लेके जाना यार, काम की क्या टेंशन लेता है, काम हम ही करवा देंगे तेरी, और क्या चाहता है तू? अरे यार कबूतरा तू कहता है ले जाओ, जेब में फूटी कौड़ी भी ना है, मैं इसको कैसे लेके जाऊं? अरे यार gadhadiya गाड़ी की बात है तो तू मेरा बुलेट लेके जा, और बता और क्या चाहिए तुझको? अरे भवानी मैं कहता हूँ कि इस बार नहीं चलेगी तो क्या हो जाएगा, अगली बार चलेंगे हम सब। अरे सीधा सीधा बोल दो कि लिवा के जाने का मन नहीं है, बहाना क्यों मार रहे हो? देख मैं तुझको शांति से बोल रहा हूँ कि मेरी बात तो तू मान जा, वरना मेरा दिमाग आज तो वैसे ही खराब है, पीट पिटाई जाएगी बेमतलब के मेरे हाथों से। हाँ? अगर तुम अपने असली बाप के औलाद हो तो पीट के दिखाई दो, तो जान जाऊंगी मैं तुमको। अरे यार gadhadiya अगर तुझे ज्यादा अपना काम है तो कर ले अपना काम, मैं ही भाभी को लिवा के चला जाऊंगा अपने संग। हाँ? क्यों बे कबूतरा मैं मर गया हूँ जो तू लेकर जाएगा अपने संग, मैं लेकर जाऊंगा, तू जाके अपना काम कर। अरे यार gadhadiya तू बेमतलब का मेरी बातों का बुरा मान गया यार, मैं ये कह रहा हूँ कि तुझको काम है तू जाके अपना काम कर, आलू आलू भर, मैं ही भाभी को लिवा के चला जाऊंगा, अकेले है तो मेरी भाभी। हाँ? तू एक काम कर, तू जाके अपना बुलेट धो के कपड़ा उपड़ा मार दे, वरना तू बेमतलब का मेरे हाथों से पीट पिटाई जाएगा।
मुझे तेरे घर जाना इसलिए अच्छा नहीं लगता, सारा ढाई सौ का मिठाई ले जाओ, दस रुपए पकड़ा देते हैं विदाई में। मैं तो तुमको लेके चल रहा हूँ, लेकिन बोल देना कम से कम पाँच सौ रुपये दे विदाई में। अगर कोई आदमी पचास रुपया दिया विदाई में तो तुम जान लेना तुमको कभी ना लेके जाऊंगा वहां पे। अरे काहे को तुम मरे जा रहे हो, पहले चलो तो सही, हजार रुपए का तुम्हें पाँच हजार रुपये दिलाऊंगी। तू एक काम कर, तू जाके फटाफट नहा धो के तैयार हो जा, मैं बाबा से पैसे का इंतजाम करके आता हूँ। पर बाबा है कहाँ, दिख तो नहीं रहे हैं कहीं पे। लैला मजनू कहीं पे बैठे होंगे दोनों लोग, उनको तो कुछ काम धंधा है नहीं, बैठे होंगे बस कहीं पे। मैं जाके पूछ के आता हूँ, तब तक तू नहा धो के रेडी हो जा। और एक बात तुम ये भी सुन लो, सुबह में तुमको लेके चल रहे हैं, शाम को वापस लेके चले आएंगे। वहाँ पे जाने के बाद कोई और नौटंकी ना होना चाहिए। ठीक है, मैं शाम को ही चली आऊंगी बस, अब आप जाइए। ठीक है, मैं जाके बाबा से पैसे का जुगाड़ करके आता हूँ। बस आलू आलू सब गड़ जाए तब तो हम फ्री हो जाएंगे एकदम। अरे गड़ जाएंगे, काहे कि इतना हल्ला कर रहे हो, अबे गांव में कहूँ का ना गड़े, पहले तुम ही गड़वा लो। अरे मम्मी, ओ मम्मी, अरे क्या बात है, इतना नटई फाड़ फाड़ के चिल्ला रहे हो? तेरी बहू दूध देने के लिए मायके जा रही है, लेके जाऊं या फिर ना लेके जाऊं? अब बेटा तू जान तेरी काम जाने, तुम तो वैसे ही मेरी बात नहीं मानते।
हाँ?
वैसे gadhadiya जब वो बोल रही है तो तू लेके जा, इसमें क्या जा रहा है तेरा?
हाँ?
जा gadhadiya चला जा, ससुराल में जाने के बाद अपने समधिन से बात करा देना मेरी, उनसे कुछ जरूरी बात करनी है। अरे मैं इसलिए तुम्हारे पास आया कि मेरे पास जाने के लिए कुछ पैसा कौड़ी नहीं है, कुछ पैसा कौड़ी हो तो दे दो मुझको। अरे बेटा एक भी रुपया ना है मेरे पास, मैं कहाँ से तुझको दे दूँ? अरे देख लो पापा, हो तो दे दो, एक भी रुपया ना है मेरे हाथ में। अरे मैं वैसे थोड़ी ना मांग रहा हूँ, उधारी मांग रहा हूँ, मेरे पास हो जाएंगे तो मैं आपको लौटा दूंगा। अरे मैं ये कह रही हूँ कि इस बार पैसा नहीं तो रहने दे, कोई जरूरी थोड़ी ना है, अगली बार चली जाएगी अपने भाई दूज मना लेगी। अरे मैं ये कह रहा हूँ पापा, तुम्हारी समझे तुम्हारे बारे में पूछ रही थी, कह रही थी कि वो बहुत अच्छा आदमी है, पैसे एक ही बार में हाथ में दे देंगे, लेकिन मैं तुमसे पूछ रहा हूँ तुम तो मना कर रहे हो। अरे नहीं नहीं बेटा, तुम्हारी समझन तो सही कह रही है, हमारे पास पैसा का कमी थोड़ी ना है, बता तुमको कितने पैसे चाहिए? अरे ज़्यादा नहीं, बस दो हज़ार रुपये दे दो मुझको, हम आके लौटा देंगे तुमको।
हाँ?
तू एक काम कर, जाके तू अपना आलू बोआ ले, मैं बहू को लिवा के चला जाऊंगा और अपने समझे से भी मिल के चलाऊंगा। देख लो छोकरा बुढ़ापे में कैसे सठिया रहा है। अरे पापा तुम जाने के लिए रहने दो, मैं तुमसे फोन पे बात करवा दूंगा, खाली हमें दो हज़ार रुपये दे दो, मैं चला जाऊँ, हमें शाम तक वापस लौट कर आना है। तू एक काम कर, तू हमारे घर में चला जा, हमारे बिस्तर के नीचे देख, वहीं दो दो हजार के नोट सब पड़े हैं, जितना तुझे चाहिए जा लेके चला जा। gadhadiya तू तो जा रहा है, लेकिन एक बात तू मेरी कान खोल के सुन ले, वहाँ पे जा भले रहा है, लेकिन एक किलो केला लेके जाना, ज़्यादा महंगी वाला मिठाई थोड़ी ना ले जाना। अरे अम्मा तुम एक किलो केले की बात कर रही हो, मैं तो सोच रहा हूँ आधे किलो केले लेके जाऊँ, हमारे ससुराल वाले इतने कंजूस हैं साले, पचास रुपए से ज़्यादा देते नहीं।
और बेटे तुम शाम तक वापस लौट के चले आना, आलू वालू सब गड़वाने हैं तुमको। अरे पापा तुम टेंशन काहे को ले रहे हो, हम संजय तक तीन चार बजे तक लौट के चले आएंगे वापिस। और छोकरा तो बुढ़ापे में कुछ ज्यादा सटिया रहा है, दांते अपने अंदर कर ले वरना दांते तोड़ दूंगी। बहुत समझे से बात करता है, क्या बातें करेगा बता दो मुझको, क्या बातें करेगा तू? अरे नहीं नहीं, मैं तो ऐसे ही कह रहा था मजे लेने के लिए।
A few moments later.
बेटा तू बहू को बैठा के लिवा के जा रहा है, आराम से लेके जाना। अरे माँ जी आप टेंशन ना लीजिए, मैं शाम तक वापस लौट आऊंगा। अरे शाम तक क्या, कल तक लौट के आना आराम से। वैसे भी यहाँ पे क्या करते हो, लोहारों के साथ घूमते ही तो रहते हो। देख भैया gadhadiya गाड़ी हमारी आराम से लेके जाना, कहीं पे ठोक ठाक न देना। अबे कबूतरा तो फिर से उल्टी सीधी बातें कर रहा है, मैं आराम से ही लेके जाऊंगा। हाँ? और भाई gadhadiya पेट्रोल बहुत ध्यान से भरवा लियो, ऐसा नहीं कि हम तुमको गाड़ी दे दिए लेके जाके चला के लेके आए वैसे ही लाके खड़ी कर दिए। अरे मेरे सास की डलवा लेंगे, काहे को मरा जा रहा है। और बेटा तू बहू की बातों में आके मिठाई लेकर ना जाना, सिर्फ एक किलो केला ही लेके जाना, तुझे विदाई भी वहाँ पे नहीं मिलती है। अरे बेटा विदाई मिले चाहे ना मिले, लेकिन तू खूब महंगी वाली मिठाई लेके जाना। वैसे भी हमारे समधिन का घर है, अगर तू एक किलो केला लेके जाएगा तो हमारी ना कटवा के आएगा, इसलिए खूब महंगी वाली मिठाई लेके जाना। हाँ? अरे तुम लोग काहे को तीन पाँच कर रहे हो, हमें शाम तक वापस लौट के आना है, हटो हमें चलने दो अब। ले बेटा गुल्लक लेते जा, वरना पैसा पाएगा तो किस में डालेगा। अरे सब गुल्लक ही दे दोगे तो हम और सामान कैसे लेके जाएंगे, खेल खिलौने। पैसे की टेंशन नहीं है, पैसे तो अपने हम जेब में डाल लेंगे। अरे मैं कहती हूँ कि गुल्लक लेते जा, पैसे वैसे पाएगा तो इसी में डाल लेना आराम से। अरे मैं कहता हूँ गुल्लक गुल्लक घर में रख दे, हमें लेना रहेगा हम बाजार में से खरीद लेंगे। तो भैया बस आज का वीडियो यहीं तक। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर देना और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे channel को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।